Hello everyone and welcome to SPM IAS Academy. ये है फर्स्ट सेशन एग्जाम एसेंशियल्स का। जैसा कि लास्ट वीक मैंने अनाउंसमेंट करी थी कि मैं आप सबके लिए एक नई लेक्चर सीरीज़ यूट्यूब पर लेकर के आ रहा हूँ, दैट इज़ एग्ज़ाम एसेंशियल्स। तो आज उसका ही फर्स्ट एपिसोड है। एक बार मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ कि इस एग्ज़ाम एसेंशियल सीरीज़ में मैं आप सबके लिए क्या लेकर के आ रहा हूँ, एक बार मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, जैसा लास्ट वीक बताया था कि हर दिन इसमें हम लोग पेपर वाइज कुछ क्वेश्चंस करेंगे, GS 1, 2, 3, 4, 5 and ऐसे मंडे से सैटरडे करेंगे। और आज हम GS 1 के दो क्वेश्चंस करने जा रहे हैं। हम लोग यहाँ पर दो टॉपिक्स लेंगे डेली बेसिस पर। बड़ा टॉपिक है तो एक लेंगे, ज़्यादा कम छोटा टॉपिक है तो तीन टॉपिक भी ले सकते हैं। और उसकी कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से प्रीलिम्स और मेंस की कंबाइंड प्रिपरेशन हम लोग करेंगे। हर टॉपिक में हम लोग देखेंगे मेंस में कैसा सवाल आ सकता है, प्रीलिम्स में कैसा आ सकता है, और उसकी प्रैक्टिस करेंगे। एक चीज़ मैं आप सबको बता देता हूँ कि ये जो पूरा डिस्कशन होने वाला है ये उन कैंडिडेट्स के लिए ज़्यादा सूटेबल है जो कैंडिडेट्स पहले से ही थोड़ी बहुत प्रिपरेशन कर चुके हैं। अगर आपको, जैसे आज जो मैं टॉपिक करूँगा, अगर आपने पहले नहीं पढ़ा है उसके बारे में या आपको नहीं आइडिया है तो ये डिस्कशन आपके लिए उतना सूटेबल नहीं होगा। So this this discussion is more relevant for such candidates जिनको आइडियाज़ हैं, जिनको ऑलरेडी थोड़ी नॉलेज है, उनके लिए ये ज़्यादा रेलिवेंट होने वाला है। और ये कैसे करना है, बिकॉज आप सभी लोग अब इतनी सारी चीज़ें हो रही हैं यूट्यूब पर, डेली newspaper analysis भी होता है, देन ये सेशन भी है, साथ में कुछ और एक्टिविटीज़ भी चलती रहती हैं और आपकी क्लासेस भी होती हैं SPM IAS academy में। तो इसको टाइम कैसे मैनेज करोगे तो ये भी मैं आपको बता देता हूँ। थर्टी मिनट्स का ये वीडियो होगा, उससे बड़ा जहाँ तक मैं नहीं बनाऊँगा, थर्टी मिनट्स का ही हो जाएगा। और इस थर्टी मिनट्स के वीडियो को आप देखो एंड देन थर्टी मिनट्स आपको देने होंगे आंसर राइटिंग एंड ऑल को। तो ये आपका पूरा का पूरा इस वीडियो का इस तरह से आप टाइम मैनेज करोगे। डेली एक घंटा इसमें आपको देना पड़ेगा। आज फर्स्ट डे है, आज शायद मुझसे भी थोड़ा वीडियो बड़ा हो सकता है और आप लोग भी जब करोगे तो आपको भी ज़्यादा टाइम इसमें लग सकता है। एक छोटी सी बात और बता देता हूँ, जैसा मैंने लास्ट अपने अनाउंसमेंट वीडियो में बताया था कि SPM के जो स्टूडेंट्स हैं वो अपने आंसर्स जो भी लिखेंगे आज के इस डिस्कशन के बेसिस पर आप सबमिट कर सकते हो। आपको कहाँ सबमिट करना है, ऑलरेडी आपके व्हाट्सएप ग्रुप्स में ये इन्फॉर्मेशन है कि कहाँ सबमिट करना होता है, कैसे करना होता है। यहाँ पर मैंने लिंक भी डाल दी है, आप इस लिंक के थ्रू भी सबमिट कर सकते हो अपने आंसर्स। चलिए, विदाउट एनी फर्दर डिले मैं स्टार्ट करता हूँ आज का अपना ये पूरा डिस्कशन। इसको हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट टॉपिक है land revenue settlement system in the colonial India. देखिए, जब ब्रिटिश आए थे इंडिया में तो दीवानी राइट्स जब उनको मिल जाते हैं बैटल ऑफ बक्सर के बाद में, तो ब्रिटिश को उस टाइम पर रेवेन्यू उनको कलेक्ट करने का राइट मिल गया था।
उन्होंने बैटल ऑफ बक्सर में ये राइट अर्न कर लिया था, जीत गए थे और उनको एडमिनिस्ट्रेशन भी करने को मिल गया था as well as revenue rights उनको मिल गए थे कि वो टैक्सेस कलेक्ट करें। अच्छा, उस टाइम का इंडिया प्रीडोमिनेंटली एग्रीकल्चरल इकोनॉमी था, ज़्यादातर तो एग्रीकल्चर होता था, तो इसीलिए ब्रिटिश को ऐसे सिस्टम बनाने पड़े थे कि वो एग्रीकल्चरल लैंड से कैसे रेवेन्यू निकालेंगे, कैसे टैक्स निकालेंगे। ये पूरा का पूरा उनका प्रॉब्लम स्टेटमेंट था। तो उन्होंने अलग अलग मॉडल लेकर के आए थे, जैसे कि रेवटवारी सिस्टम, ज़मींदारी सिस्टम, महालवारी सिस्टम और भी कुछ कुछ चीज़ें वो लेकर के आए थे। आज के इस लेक्चर में हम लोग यही देखेंगे कि वो क्या क्या सिस्टम्स थे, साथ ही साथ उनसे रिलेटेड कैसे क्वेश्चंस आ सकते हैं, इसको हम लोग देखेंगे। मैं एक बार जल्दी से आपको रिवाइज करा देता हूँ ये सिस्टम्स क्या थे। सबसे पहला जो सिस्टम ब्रिटिश लेकर के आए थे, जो एक्चुअली जो पहला सिस्टम आया था वो था वॉरेन हेस्टिंग्स का सिस्टम हुआ करता था, जिसको रेवेन्यू फार्मिंग सिस्टम या फिर इसका दूसरा जो नेम है इजारेदारी सिस्टम, इसको ये बोला करते थे। वॉरेन हेस्टिंग्स जो पहली बार जब जब ये आई प्रॉब्लम कि भाई हमें ये करना है, the first governor general of जो बंगाल थे वॉरेन हेस्टिंग्स, उन्होंने ये सिस्टम लेकर के आए थे रेवेन्यू फार्मिंग का। बहुत ही सिंपल सा आइडिया था। इन्होंने क्या करा कि जितना एरिया ब्रिटिश के पास में था उस टाइम पर, उसको डिस्ट्रिक्ट्स और सब डिविजन्स में ऐसे डिवाइड कर दिया। इन्होंने डिस्ट्रिक्ट वाइज सब डिवीजन में डिवाइड करा और बोला गया कि हर एक डिस्ट्रिक्ट के लिए उन्होंने बिड निकलवाई, बिडिंग करवाई। बिडिंग किस बात की कि भैया कौन आदमी हमको इस एरिया में से, कौन आदमी इस एरिया में से सबसे ज़्यादा रेवेन्यू ला करके दे सकता है, इसकी उन्होंने बिडिंग करवा दी कि भाई जिसके पास में जो हमको सबसे ज़्यादा रेवेन्यू ला करके देगा इस एरिया से, तो उसके लिए बिड उन्होंने ओपन करवा दी कि बिड करवा दो। बहुत से लोगों ने बिड करी, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर बिड होती थी, डिस्ट्रिक्ट या सब डिवीजन लेवल पर बिडिंग हुई, जिसने हाईएस्ट बिडिंग करी उसको कॉन्ट्रैक्ट दे दिया जाता था कि आपको पाँच साल तक के लिए, पहले पाँच साल के लिए था, फिर बाद में एक एक साल के लिए हुआ, अगले पाँच साल तक आप इस एरिया की टैक्स कलेक्ट करो, जो भी यहाँ पर लोग एग्रीकल्चर कर रहे हैं उनसे आप टैक्स लो, और आपने जितना बिड में हमको प्रॉमिस करा है कि इंग्लिश गवर्नमेंट को, ईस्ट इंडिया कंपनी को इतना मिलना चाहिए, आप हमको दे दो। सिंपल सा सिस्टम था, बिडिंग कर दो, जिसने सबसे ज्यादा बोला कि मैं कंपनी को, ईस्ट इंडिया कंपनी को सबसे ज्यादा दूंगा, उसी को बिड मिल जाती थी, वो यहाँ पर विनर हो जाता था। ये सिंपल एक फंडा था उनका। सिस्टम बहुत सिंपल था, इनिशियली ऐसे ही काम हुआ था। हाउएवर इसमें बहुत सारे इश्यूज भी निकले इनिशियल सिस्टम में। सबसे जो कॉमन इशू होता था कि भाई ये जो ये जो बिडर्स थे, ये जो बिडर्स आ गए थे नए नए, ये बिडर्स एक्चुअली कोई फार्मर्स तो थे नहीं, इन्होंने तो बस ईस्ट इंडिया कंपनी को रेवेन्यू लाके देने के लिए बोला था हम फार्मिंग करते हैं, इसीलिए इसको रेवेन्यू फार्मिंग सिस्टम बोलते हैं। एक्चुअली इसमें फार्मर नहीं बिड करता था, इसमें होता ये था कि वो पर्सन जो बोलता था कि मैं उस डिस्ट्रिक्ट से या सब डिवीजन से सबसे ज्यादा रेवेन्यू निकालूंगा, उसको बिड मिल जाती थी।
है ना। तो रेवेन्यू तो मतलब उसमें एक्चुअली तो कोई फार्मर था नहीं, और बिकॉज उसमें एक्चुअली फार्मर तो देता नहीं था टैक्स, मतलब आई एम सॉरी, फार्मर तो टैक्स के लिए कंपनी से बात कर नहीं रहा था, सरकार से बात करता नहीं था, उसमें तो बीच में कोई भी आदमी आ जाता था, तो उसका कोई मतलब भी नहीं था उसको फार्मर से। उसने तो अगर बोला था किसी कंपनी को कि भैया मैं सौ रुपए दूंगा आपको, तो अब उसको सौ रुपए कैसे भी करके कंपनी को देना था, सीधी बात ये थी। तो इसमें फार्मर्स कॉपरेशन होता था, भाई फार्मर अब उसको कैसे भी करके वो निकालेगा ही फार्मर से, उसको कोई मतलब भी नहीं था कि फार्मर का क्या हो रहा है, ना उसको लैंड से कोई मतलब था। भाई देखिए लैंड को आपको प्रॉपरली मेंटेन करना होता है, लैंड, लैंड की फर्टिलिटी के लिए काम करना पड़ता है। अब इस आदमी को लैंड से भी कोई मतलब नहीं, क्यों? क्योंकि उसको कौन सा वो फार्मर तो है नहीं, उसको तो बस कंपनी को रेवेन्यू देना है और अपना पैसा अपनी जेब में रखना है जो बचेगा। तो उसको लैंड से भी कोई मतलब नहीं, उसको फार्मर से भी कोई मतलब नहीं। फार्मर्स जो थे उनका ऑपरेशन हो रहा था, उनका एक्सटॉर्शन हो रहा था, है ना, गरीबी बढ़ती जा रही थी फार्मर्स की, तो उनकी अपनी प्रॉब्लम। और वो आदमी भाई जिसको जिसको लैंड का भी कोई मतलब नहीं है, सो उसको लैंड जो थी वो उसको भी खराब हो ही रही थी, उसको भी उससे कोई मतलब नहीं होता था। अच्छा, एक और जो बड़ी बात होती थी, जो कंपनी थी, जो ब्रिटिश थे, ब्रिटिश की भी प्रॉब्लम थी भाई। ब्रिटिश को लगता था कि लैंड बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव है, लेकिन जो बिडिंग हुई है उस हिसाब से आ नहीं रहा है। मतलब एक लैंड में हो सकता है दो सौ रुपये टैक्स मिले, बट उनको मिलता सौ रुपये। क्यों? क्योंकि बिडिंग के हिसाब से उतना मिला ही नहीं। तो ब्रिटिश को लगता था कि यार हमारा तो पैसा चला गया, हमें उतना पैसा मिल नहीं रहा है। मतलब ब्रिटिश भी दुखी थे, फार्मर भी दुखी है, हर कोई दुखी रह रहा है, लैंड भी खराब हो रही है, है ना। मोर ओवर रेवेन्यू फ्लक्चुएट बहुत करता था, रेवेन्यू बहुत फ्लक्चुएट कर रहा था, फाइनेंशियल अनकंस्ट्रेंट अनसर्टेनिटीज थी कंपनीज पर। उस टाइम पर इन लोगों को वॉर वॉर भी बहुत करने पड़ते थे ब्रिटिश को। तो ये सब प्रॉब्लम्स की वजह से ये पहला सिस्टम आया, बट आते ही ये बहुत जल्दी रिजेक्ट भी हो गया। अब आता है अगला सिस्टम। अगले सिस्टम में बोला गया कि भाई आ, अपने को एक नया सिस्टम लेकर के आते हैं, इसको बोला जाता है परमानेंट सेटलमेंट का सिस्टम। ये काफ़ी फेमस सिस्टम है और यही हमारा पहला जो जिसको हम लोग बोलते हैं टॉपिक लेने वाले हैं, that is the zamindari system. Idea simple था। ये आइडिया स्टार्ट होता है ओरिजिनली लॉर्ड कॉर्नवालिस से। लॉर्ड कॉर्नवालिस खुद एक ज़मींदार लैंडलॉर्ड थे ब्रिटेन के, और इन्होंने देखा था किस तरीके से लैंडलॉर्ड अपनी ज़मीन की फर्टिलिटी के लिए काम करते हैं, अपनी ज़मीन अच्छे से रहे, मेंटेन रहे, उसमें प्रॉपर एग्रीकल्चर हो, ज़मीन ख़राब ना हो पाए, उसका ध्यान रखते हैं। तो इन्होंने सोचा कि भाई इंडिया के जो ज़मींदार होते हैं उनको भी हम परमानेंटली उनके साथ डील कर ले कि टैक्स लाना आपकी जिम्मेदारी है। पिछले वाले सिस्टम में बिडिंग कराई गई, इस वाले में बोला गया कि ज़मींदार को आप ही लोग करोगे, आपकी जिम्मेदारी। पिछले वाले में था कि हर टाइम हर थोड़े दिनों में बिडिंग होएगी, परमानेंटली कुछ नहीं है, जो जितना ज़्यादा टैक्स बोल देगा उसको उतनी बड़ी मिल जाती थी बिड, वो जीत जाता था।
एनुअलाइज होने लग गया था। यहाँ ऐसा हो गया कि नहीं नहीं ऐसा नहीं करते हैं, वरना तो कोई भी कुछ भी बिडिंग कर देता है, इससे बढ़िया है ज़मींदार को ही हम लोग परमानेंट राइट देंगे, इसीलिए इसको परमानेंट सेटलमेंट बोल दिया गया। अच्छा, टैक्स रेट भी फिक्स कर दिए गए, अनइवन टैक्स रेट्स नहीं चलेंगे, इसमें बोला गया कि हम लोग टैक्स रेट भी फिक्स कर लेते हैं। मतलब परमानेंट एक पर्सन रख दिया जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी टैक्स कलेक्ट करना, एज वेल एज जो टैक्स रेट था ये भी फिक्स कर दिया। इससे क्या था, ब्रिटिश ने सोचा था कि भाई लैंड जो है वो बेटर होने लग जाएगी, रेवेन्यू भी फिक्स है, पहले के जैसा नहीं है कि कोई बोलेगा कि भाई हमारा तो रेवेन्यू अनसर्टेन है, और एज वेल एज करप्शन भी कम हो जाएगा। पहले क्या था, बिडिंग में बहुत करप्शन होता था, कितना आ रहा है कितना नहीं आ रहा, उसमें lot of corruption was there, officials corrupt corruption करते हैं बिडिंग में, तो यहाँ पर करप्शन भी कम हो जाएगा, ये इनकी बात थी। तो इसमें इन्होंने बोला ये करेंगे। और इसमें जो ज़मींदार थे जिनको बोला गया था कि भाई आप लोग ला करके टैक्सेस लाओगे, आपकी जब रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इनको ही लैंडलॉर्ड मान दिया गया था, इनको लैंडलॉर्ड ऐसे मान लिया गया था कि आप ही हो। तो जैसे अपने ये ज़मींदार हैं, ये लैंडलॉर्ड है, है ना। और ये सिस्टम कहाँ कहाँ लगाया गया, तो आप देखोगे जो पिंक कलर से, पिंक या रेड आपको जो दिख रहा होगा, इस कलर वाले एरिया में सिस्टम लगाया गया। इसमें अपना बंगाल हो जाता था, बिहार हो जाता था, पार्ट्स ऑफ झारखंड था, पार्ट्स ऑफ ओडिशा था, पार्ट्स ऑफ सेंट्रल प्रोविंसेस था, इस एरिया में लगाया गया। ज़मींदार लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी कर दी गई कि आप लेके आओगे। अच्छा, वो देखने में तो सिस्टम बड़ा इजी लग रहा है कि हाँ ये तो सही है, बट then इसमें कोई भी खुश नहीं था। इंग्लिश में एक फ्रेज होता है मिल्किंग द काउ ड्राई, ये वैसा सिस्टम था। उसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम था रेंट बहुत हाई रखा गया था, वेरी हाई रेंट। पिछले वाले में बिडिंग के थ्रू डिसाइड होता था, तो इसमें उन्होंने सोचा कि हम पहले ही रेंट ही पहले डिसाइड कर देते हैं कि भैया इस ज़मीन में इतना प्रोडक्शन होएगा, 89% या 90% तो कंपनी रख लेती थी, इतना हाई लेवल का रेंट इसमें रखा गया था। तो इसमें जो ज़मींदार होते थे इनको रेवेन्यू कलेक्टर बनाया गया और उनको बोला गया कि 11% जो भी रेवेन्यू होगा वो आप रखो, 89% कंपनी रख लेगी। ये हो जाता था 89% कंपनी। और कैसे डिसाइड होएगा कि कितना निकलेगा, इसमें भी थोड़ी बिडिंग इन्होंने कर दी थी। बिडिंग ऐसे कि भाई जो ज़मींदार उस जगह पर क्लेम कर रहा उसको हाईएस्ट बिड करनी होएगी, एक बार बिड हो गई परमानेंटली बात हो गई, उससे ज़्यादा फिर कुछ बात नहीं होनी थी, परमानेंटली डिसाइड हो गया कि इतनी हो रही है। अच्छा, ज़मींदार और ये जो पीजेंट्स थे, दैट मीन्स जो फार्मर्स थे, फार्मर्स को यहाँ पर टेनेंट्स बना दिया गया, वो किराए पर काम करने वाले हो गए।
अब इसमें क्या था, कोई भी खुश नहीं था। क्यों भाई? देखो, ये जो फार्मर थे उनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है बिकॉज वो लैंड के अब ओनर रहे नहीं, ओनर तो ज़मींदार हो गया, तो उनके लिए अब इनसिक्योर हो गया था। ज़मींदार जब चाहे रखे जब चाहे हटा दो, है ना। रेंट उनको बहुत ज़्यादा देना पड़ने लग गया था कि कितना रेंट हम कैसे अफोर्ड करेंगे। देन मनी लेंडर्स जो होते थे, अब अब ज़मींदार को पैसा नहीं दो पाओगे, ज़मींदार निकाल देगा, तो मनी लेंडर से बोरोइंग करनी पड़ती थी। और ज़मींदार फिर भी अगर काम नहीं होता है, प्रोडक्ट प्रोडक्शन नहीं होता है, फैमिली में कोई प्रॉब्लम आ जाती है, कुछ भी हो, तो निकाल भी देता था ज़मीन से। क्यों? क्योंकि मालिक तो लैंडलॉर्ड है, लैंडलॉर्ड को कंप्लीट पावर दे दी गई थी, आप जैसे चाहो वैसे ज़मीन मैनेज करो, जस्ट हमको पैसा ला करके दो जो है हमारा 89%, बात खत्म। In English East India Company ने बोला आप हमको पैसे दे दो, बाकी आप जो मन में आए वो करो। अच्छा, अगली चीज़ देखिए, इसमें ज़मींदार भी खुश नहीं थे। क्यों? ज़मींदार के ऊपर एक प्रोविजन था जिसको बोलते हैं सनसेट क्लॉज। सनसेट क्लॉज का मतलब है अगर टाइम पर पैसा ला करके नहीं दोगे तो हम आपकी ज़मीन की फिर से बिडिंग करा देंगे, मतलब आपकी ज़मींदारी राइट गई। और किसी तरीके से ज़मींदारी राइट नहीं जाता है। अगर मैं ज़मींदार हूँ, मैं अपने टाइम पर रेंट दे रहा हूँ, मैं अपना टाइम पर टैक्स दे रहा हूँ, तो मेरा बेटा जो भी मेरे इनहेरिटेंस होंगे, जो भी मेरा सन है, जो उसको भी डॉटर जिसको भी इनहेरिट कराना है, पहले उस टाइम पर तो सन ही इनहेरिट करते थे, तो उन सबके पास राइट रहता था। लेकिन अगर आपने टाइम पर नहीं दिया तो आपका राइट चला गया। तो बोला गया कि भाई सनसेट क्लॉज इसको बोला जाता था। अब अब इसमें ज़मींदारों को डर लगता था कि भाई आज लैंड है, पता चला किसी साल मिस हो गया, लो गई हाथ से ज़मीन, तो ये उनको भी थोड़ा डर बना रहता था। अच्छा, बिकॉज उनके टैक्स रेट्स बहुत हाई थे, 89% हाई टैक्स रेट था। अब कितने फार्मर को निकालोगे, इविक्शन करोगे, कितनों से काम भी तो करवाना है उन्हीं फार्मर से। तो उसमें प्रॉब्लम ये हो जाता था कि वो भी कोई बड़े इंटरेस्ट नहीं लेते थे ज़मीन में, उनको लगता था बस किसी तरीके से ब्रिटिश को उनका लैंड दे, रेंट देना है, ये एक प्रॉब्लम थी। अच्छा, इसमें क्या हुआ था, बहुत सारे ऐसे लैंडलॉर्ड आ गए जो एक्चुअली कभी लैंडलॉर्ड थे ही नहीं, वो तो मर्चेंट्स थे या रिच पीपल थे जिनको एक्चुअली लैंड का काम नहीं था, just because they had money and they could bid, as a result वो बन गए लैंडलॉर्ड। और एक बार डील हो गई, परमानेंटली हो गई पूरी बात, काम खत्म, डिसाइड हो गया, कोई मतलब नहीं, अब तो इतना देना है, जब तक दे रहे हो तब तक आप लैंडलॉर्ड हो, जो मन में आए वो करो, एज लॉन्ग एज आप वहाँ के टाइम पर टैक्स देते हो। तो ये बात हो गई। इसमें बहुत सारे अजीब मतलब ऐसे लोग आ गए जो थे ही नहीं, उनको मतलब ही नहीं था लैंड के इंप्रूवमेंट से, उनको तो बस अपने कुछ भी काम करने थे। तो इसको बोल देते हैं एब्सेंटी लैंडलॉर्डिज्म। फार्मर्स भी परेशान हो जाते थे, कोई भी आ रहा है कुछ भी कर रहा है, उसमें कुछ भी कल्टीवेशन कराने लग जाते थे, इलीगल एक्टिविटीज़ भी बहुत सारी इस पर होती थी। अच्छा, सब इन्फ्यूडेशन भी एक कॉन्सेप्ट था। अब जिस तरह से ब्रिटिश ने क्या करा, लैंडलॉर्ड्स को दिया कि भाई आप लोग करोगे, टैक्स कलेक्ट करोगे, उन्होंने अपने नीचे कुछ और लैंडलॉर्ड्स रख लिए। मतलब एक बिगर लैंडलॉर्ड ने अपने नीचे दो और लैंडलॉर्ड रख लिए। और फंडा क्या था? सिंपल वही फंडा कि भाई जिस तरह से ब्रिटिश हमको रख रहे हैं, हम अपने नीचे दो चार रख लेते हैं, सब इन्फ्यूडेशन हो गया। तो जो मिस्टर कॉर्नवालिस ने सोचा था कि हमारा ओरिजिनल पर्पस है कि लैंड डेवलप होगी, लैंड से अच्छा प्रोडक्शन होगा, और कुछ भी वैसा तो हो नहीं रहा था। अच्छा, ब्रिटिश भी परेशान थे, ब्रिटिश भी परेशान क्यों? क्योंकि उनको लग रहा था कि जब लैंड ज़्यादा प्रोड्यूस कर लेती है, मान लो किसी साल बड़ा अच्छा रहा, अब रेवेन्यू डबल हो रहा है, लेकिन उनको तो परमानेंट हो गया, उनका सिस्टम सेम है, उनको सेम ही मिल रहा है। मतलब लैंड चाहे सौ रुपये का सामान करे चाहे दो सौ रुपये का करे, ब्रिटिश को तो सेम मिल रहा है, तो उससे फर्क ही नहीं पड़ रहा है। इसीलिए ब्रिटिश भी उससे थे कि भाई जब प्राइसेस बढ़ते थे तो हमको तो कुछ मिल नहीं रहा है, है ना। तो इस वजह से ये लोग भी, इनको भी प्रॉब्लम थी ब्रिटिश को, बेसिकली सबको प्रॉब्लम थी इस पूरे सिस्टम से। एंड एज अ रिजल्ट अब एक नया सिस्टम आने की स्टार्टिंग हो गई कि नया सिस्टम ले आते हैं। ये सिस्टम था जिसको बोल दिया जाता है हमारा द रेओटवारी सिस्टम। रेओटवारी एक टाइप का मॉडिफाइड ज़मींदारी ही था, बट इसमें एक जो उन्होंने चेंजेस कर दिए कि पहले वाले टाइम पर, अगर आप पिछले वाला चीज़ देखिए, सो पहले वाले टाइम पर क्या था, ज़मींदार था वो लेता था फार्मर से और ये देता था ईस्ट इंडिया कंपनी को, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को। फर्स्ट मॉडल ये वाला मॉडल था कि ये इसको देगा और ये देगा इसको, ऐसा मॉडल था। अब क्या हुआ, कंपनी ने बोला कि हम डायरेक्टली फार्मर से ले लेते हैं। इन्होंने एक नया दिमाग लगाया, फार्मर से डायरेक्टली ले लेते हैं। Okay, system is fair enough, farmer से डायरेक्टली ले लो। तो ये मॉडल अब ऐसा हो गया कि फार्मर से ये डायरेक्टली लेंगे और इसको बोला गया रेओटवारी सिस्टम। रेओट वर्ड का मतलब रैयत या फिर फार्मर से ही होता है, एक कॉमन टर्म था उस टाइम पर, रेओट या रैयत बोला जाता है, दैट मीन्स कल्टिवेटर। तो इसमें क्या हुआ, कंपनी ने बोला कि हम डायरेक्टली इनसे ही ले लेंगे, डायरेक्ट सेटलमेंट इनसे ही कर दिया गया था। ये सिस्टम था। ये सिस्टम ओरिजिनली थॉमस मुनरो ने निकाला था और इसका इंटेंशन था कि अगर हम जमींदार को हटा देंगे बीच से तो जो 11% उसको देना पड़ता था जमींदार को, वो भी गया, अब डायरेक्टली हमारा ही फायदा। तो ये उन्होंने सोचा था कि चलो जमींदार को कुछ नहीं देना पड़ेगा, सीधे अपने जेब में पैसा आएगा। मोर ओवर पहले वाले में क्या था, परमानेंट हो गया था, यहाँ परमानेंट नहीं था, यहाँ पर पीरियोडिकली रेवेन्यू को रिवाइज करा जाता था। लैंड का असेसमेंट होता था, असेसमेंट होने पर अगर पता चलता था कि लैंड की फर्टिलिटी बढ़ रही है या ज़्यादा प्रोडक्शन हो रहा है, ज़्यादा बड़े एरिया में हो रहा है, तो वो लोग क्या करते थे, रिवाइज कर देते कि रेवेन्यू अब इतना नहीं इतना देना पड़ेगा।
इसीलिए यहाँ पर चीज़ें फिक्स नहीं होती थी, यहाँ पर वेरी करती थी। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर क्या होता था कि जो टैक्स रेट भी होता था वो वेरी करता था, 45 से 55 था। Of course it was not as high as in the case of the permanent settlement, but yet it was also very high rate. और यहाँ पर ज़्यादा रिसेंट लेवल पे चीज़ें देखी जाती थी कि भाई लैंड कितना प्रोड्यूस कर रही है। अच्छा, इसमें क्या होता था कि जो फार्मर होते थे उनके साथ में भी यही प्रोविज़न था कि फार्मर्स को मान लिया गया था कि ये लैंड के ओनर्स हैं। पिछले वाले में ज़मींदार थे, यहाँ पर फार्मर्स हैं, land owners. However land owners हैं तो अगर अपना रेंट नहीं देंगे तो इनको भी निकाल दिया जाएगा। जैसे पिछले वाले केस में सनसेट क्लॉज था, यहाँ पर भी ऐसा ही था कि अगर नहीं करोगे तो उनको इविक्ट कर दिया जाएगा, निकाल दिया जाता था। अच्छा, इसमें भी कुछ कुछ इश्यूज थे, ऐसा नहीं था कि ये मॉडल में कोई भी इशू नहीं था। इसमें क्या होता था कि over high tax rate common थी, ओवर असेसमेंट हो जाता था, ज़रूरत से ज़्यादा ही असेस करा। इसमें क्या होता था, करप्शन भी होता था। बहुत बार क्या होता था, विलेज लेवल पर जो कम जो ऑफिसर आया है करप्ट असेसमेंट करने, जानबूझ के कुछ फार्मर्स दिखा देते थे कि नहीं हमारी लैंड तो इतना प्रोड्यूस नहीं करती, या हम तो बहुत छोटी लैंड पे ही करते हैं, वो बहुत बड़ी लैंड बैरन लैंड है, खाली लैंड है। तो उस वजह से प्रॉब्लम होती थी कि वो करप्शन हो जाता था, उनके रेट कम हो जाते थे। कुछ फार्मर नहीं कर पाते थे, उनको ज़्यादा देना पड़ता था, तो करप्शन की भी इसमें प्रॉब्लम हो रही थी। देन अगर कोई फार्मर नहीं देता था तो कई बार उसको टॉर्चर करा जाता था, परेशान करा जाने का एक कॉमन सीन आता था यहाँ पर। और अल्टीमेटली अगर फार्मर अपनी ज़मीन लूज करने का होता है तो वो मनी लेंडर से पैसा लाता है, और मनी लेंडर से पैसा लाता है, नहीं दे पाता है तो फिर से वो ज़मीन मनी लेंडर की हो जाती है। मतलब आप देखो दोनों ही सिस्टम में जो फार्मर था उसकी ज़मीन जो थी वो तो जा ही रही थी, उसके पास नहीं थी। ये सिस्टम कहाँ कहाँ था, तो ये सिस्टम आप देखिए इस जगह पर इंडिविजुअल लेवल पर, दैट मीन्स साउथ इंडिया के एक लार्ज पार्ट में था, Tamil Nadu, Karnataka, Bombay presidency, parts of Gujarat as well as Assam के पार्ट्स में भी ये सिस्टम हुआ करता था। सिस्टम अप्रॉक्सीमेटली सबसे बड़ा जो पार्ट था वो इसी सिस्टम में था, लगभग 51% जो इंडिया था वो इस सिस्टम में कवर्ड था। परमानेंट सेटलमेंट में 19% इंडिया कवर्ड होता था। तो ये हो गया रियोटवारी सिस्टम। अब इसके बाद अगला सिस्टम आ जाता है, that is the system of, ये तो रियोटवारी सिस्टम में नेक्स्ट बात पर आ जाते हैं, and that is the Mahalwari system, इस पर आ जाते हैं। इसमें क्या था कि इंस्टेड ऑफ अ ज़मींदार, जो विलेज का हेडमैन होता है, पंचायत का जो मुखिया जो होता है या गांव बूढ़ा, उसको हेड बना दिया गया था कि भाई आप जाके टैक्स कनेक्ट कलेक्ट करोगे। इसको क्या होता था, लंबरदार बोला जाता था। ये जो पर्सन जो करेगा इसको लंबरदार बोल दिया जाता था, और इसका पर इसका रिस्पॉन्सिबिलिटी कर दी गई कि आप जाकर के टैक्स कलेक्ट करोगे।
लैंड अभी भी फार्मर की ही है, लेकिन बस बीच में एक इंटरमीडियरी लिया है जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कर दी कि आप जाकर के टैक्सेस कलेक्ट करके दोगे। सेम चीज़ इसमें भी होती थी, अगर फार्मर नहीं देगा तो फार्मर की ज़मीन चली जाती थी। अभी भी सेम प्रोविज़न है, इसमें भी असेसमेंट होते ही थे, सारी चीज़ें वैसी ही थी जैसी प्रीवियस सिस्टम में थी, एक्सेप्ट बीच में आदमी एक ला दिया गया था जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये कर दी गई थी। इन टर्म्स ऑफ एरिया अगर देखें कितना एरिया इस वाले में था, तो आप देखते हैं इस वाले में अपना नॉर्दर्न इंडिया का बड़ा एक पार्ट था, यहाँ पर पंजाब का पार्ट था, यूपी का पार्ट था, ये सब इसमें था। जो ग्रीन कलर से आप देख रहे हो वो ये वाला सिस्टम था। So these were the three main system जिसको लेकर के आए आए गए थे। अच्छा, तीनों में ही फार्मर अगर रेवेन्यू ना दे पाए, चाहे ज़मींदार को चाहे सरकार को डायरेक्टली, तो फार्मर को तो लोन लेना ही पड़ता था, मनी लेंडर्स को उसको लेना ही पड़ता था। लैंड को इम्प्रूव करना किसी में भी नहीं हो रहा था, ना ज़मींदार ने ध्यान दिया। जब फार्मर के पास खुद आया, रेटवारी था, तब भी वो नहीं कर पाया। रीज़न बीइंग <laughs> इतने ज़्यादा हाई रेंट का रेट होता है तो वो ज़मीन की वैसे भी नहीं इम्प्रूवमेंट हो रहा था, ना महालवारी सिस्टम में यहाँ पर भी रेंट के जो रेट्स थे वो भी यहाँ पर भी काफ़ी हाई रखे गए थे। सो ओवरऑल इनसे प्रॉब्लम क्या हुई कि ये जो तीनों ही सिस्टम आए तो, बट इन तीनों से देखा जाए तो प्रॉब्लम्स जो थी वो सॉल्व नहीं हो रही थी। अगर आप देखोगे हाई टैक्सेस अभी भी थे, एक्सप्लॉयटेशन अभी भी था, एग्रेरियन क्राइसिस जो थी रूरल इंडिया में वो अभी भी हो रही थी। मतलब ऐसा नहीं था कि जो प्रॉब्लम्स थी वो किसी तरीके से सॉल्व हो रही थी, हर सारी सारी प्रॉब्लम अभी भी वैसे के वैसे ही बनी हुई थी। जब कोई फेमाइंस या नेचुरल कैलामिटीज आ जाती थी तब भी सेम चीज़ वही चल रही है कि भाई फेमाइन है तब भी देना ही देना है पैसा। एज अ रिजल्ट फार्मर को प्रॉब्लम होती ही थी, भाई फेमाइन में कहाँ से प्रोड्यूस करेगा। बहुत सारे फार्मर इसमें लैंडलेस लेबरर बन गए, दे ही नहीं पा रहे थे पैसा, तो या तो ज़मींदार ले लेता था या सरकार ले लेती थी, सरकार लेके किसी और को दे देती थी, बिडिंग करा देती थी। इवेंचुअली लैंडलेस तो फार्मर ही हो रहा था। मतलब जो मेन कल्टिवेट करता है ज़मीन, जिसको ज़रूरत है, जो उस ज़मीन पे काम करता है, इवेंचुअली वही ज़मीन खो दे रहा था, ऐसा हो गया था। और उसकी वजह से क्या हो रहा था कि ओवरऑल इंडिया की एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी भी कम हो रही थी। बहुत सारे आर्टिजन जो थे, जो कि आर्टिस्ट का भी काम करते थे, एग्रीकल्चर भी करते थे, अब वो जॉबलेस हैं, ज़मीन ही नहीं है उनके पास कुछ करने को। और आर्टिजन जो इंडस्ट्री थी उसको तो वैसे भी ब्रिटिश ने बर्बाद करा था, क्योंकि वो फैक्ट्री मेड प्रोडक्ट्स देते थे, तो वो उनसे कम्पीट नहीं कर सकते थे। ओवरऑल एग्रीकल्चर डिक्लाइन था करता था, क्योंकि किसी को ज़मीन पे तो काम करना नहीं है। तो इस वजह से बहुत सारे पीजेंट रिवोल्ट भी हुए और साथ ही साथ सोसाइटी में इनइक्वालिटी बढ़ी। एक ही विलेज में there were some people, rich people, merchants थे या मनी लेंडर्स थे या ज़मींदार थे जो बहुत रिच हो गए, and then there were many जिनके पास कुछ नहीं बचा, ज़मीन के नाम पर बहुत छोटा सा पार्ट बचा या वो भी उनकी चली गई। सो ये हो गए अपने पास में इसकी प्रॉब्लम्स। यहाँ पर मैंने कंपेरेटिव एनालिसिस भी कर दी है, आप इसको पढ़ लीजिएगा रिवाइज करने के लिए, ये आपको हेल्प करेगा। सो ये तो हो गया अपने पास में जो टॉपिक है, फर्स्ट टॉपिक, ये अपना यहाँ पर ख़त्म होता है।
अब मैं आ जाता हूँ सेकेंड टॉपिक पे। जी एस वन का मैंने हिस्ट्री का लिया, अब मैं जी एस टू के, अब जी एस वन के ही ज्योग्राफी के टॉपिक पे आता हूँ। क्वेश्चंस और बाकी चीज़ें हम लोग एंड में करते हैं। सेकेंड टॉपिक पर अब आ जाते हैं। सेकेंड टॉपिक है वाटर क्राइसिस। इसके कॉजेस क्या थे, इम्पैक्ट क्या है और इसके सॉल्यूशंस क्या है। यहाँ पर हम लोग आसाम के पर्सपेक्टिव में भी चीज़ें डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं वाटर क्राइसिस है क्या। सी सिंपल वर्ड्स में अगर बोलूं तो वाटर क्राइसिस का मतलब है कि भाई वाटर की जितनी रिक्वायरमेंट है उतनी अगर नहीं पूरी हो पा रही है उसी को बोला जा रहा है वाटर क्राइसिस। यहाँ पर इसमें कुछ डेटा से भी अपनी बात हम बोल सकते हैं। तो ट्वेंटी थर्टी तक एक्सपेक्टेड है कि जो वाटर की डिमांड है वो सप्लाई से फोर्टी परसेंट ज़्यादा हो जाएगी। इस स्टेटमेंट का मतलब है ट्वेंटी थर्टी तक जो डिमांड है वो सप्लाई वाटर जितना अवेलेबल है उससे फोर्टी परसेंट से ज़्यादा हो जाएगी। और ऑलरेडी ट्वेंटी फाइव कंट्रीज जो हैं वो एक्सट्रीम वाटर स्ट्रेस फेस कर रही हैं। इसमें सबसे ज़्यादा इफेक्ट होती हैं, अगर आप यहाँ पर मैप देखोगे, जो ट्रॉपिकल एरिया की कंट्रीज होती हैं। अफ्रीकन कंट्रीज बहुत ज़्यादा इफेक्टेड होती हैं। इक्वेटर अप्रॉक्सीमेटली इधर से निकल रहा होता है। ये जो अगर आप लाइन देखोगे, this is the line of equator. So आप ध्यान से नोटिस करिए, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ट्रॉपिक ऑफ केप्रिकॉन के बीच की जो कंट्री है, ट्रॉपिकल कंट्रीज, वही सबसे ज़्यादा इफेक्ट होती हैं वाटर क्राइसिस से। एक जनरल सा आप ऐसे भी कर सकते हो कि जनरली जो प्रॉब्लम्स होती हैं, be it a problem of resources, be it the problem of population, be it the impact of climate change, generally वो ट्रॉपिकल कंट्रीज पे ज़्यादा ही रहता है। ये अक्रॉस बाकी सब डेटा में आप कंपेयर करोगे, you will see that this is a एक, एक ट्रेंड जैसा आपको मिलेगा। यहाँ पर भी वही सेम ट्रेंड दिखता है। इससे फ़ायदा ये होता है कि जब आप आंसर लिख रहे हो तो इंस्टेड ऑफ राइटिंग दिस कि ट्वेंटी फाइव कंट्रीज़ में ऐसा है या ट्वेंटी थर्टी में, आप एक वर्ल्ड का मैप बना दोगे तो आपको ज़्यादा नंबर मिलेंगे। वर्ल्ड का मैप कैसे बनता है क्लासेस में आपको बताया जाता है, मैं सिखाता हूँ कि देखो देखो ये करने से बनेगा। तो वर्ल्ड का मैप बनाओगे आपको डेफिनेटली ज़्यादा नंबर मिल जाते हैं आंसर लिखते टाइम पर। चलिए जी आगे चलते हैं हम लोग और ज़रा ये समझ लेते हैं कि वाटर क्राइसिस जो है उसके क्या रीजंस होते हैं, इस पर आ जाते हैं। सी ब्रॉडली अपने जो रीजंस होते हैं उनको सर्टेन कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। पहला जो सबसे कॉमन है, राइजिंग डिमांड। अब अगर पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है तो पॉपुलेशन इंक्रीज होने पर ये तो ऑब्वियस सी बात है कि वाटर की डिमांड तो इंक्रीज होगी होगी। वाटर लिमिटेड है वर्ल्ड में, वाटर वर्ल्ड में बहुत कम है हमारे पास में, तो इसीलिए अगर पॉपुलेशन इंक्रीज होती है तो ऐसा नहीं है कि वाटर कुछ एडिशनल क्रिएट हो रहा है, वो तो काफ़ी लिमिटेड है और यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। मोर ओवर जैसे जैसे सिटीज़ बन रही हैं, सिटीज़ में कंपेयर टू विलेज वाटर की डिमांड ज़्यादा ही हो जाती है, क्योंकि हम लोगों को डेली यूज़ में ज़्यादा पानी रखने लगता है अपनी पर्सनल हाइजीन के लिए, जो हमारे फ्लश वाले टॉयलेट्स होते हैं, देन किचन में क्लीनिंग के लिए, इन सब के लिए वाटर की डिमांड बढ़ती है।
तो ओवरऑल बोला जाता है कि भाई राइजिंग डिमांड जो है, जैसे जैसे ग्रोथ होगी, जैसे जैसे हायर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग होता है, वाटर की डिमांड भी बढ़ती जाती है। यहाँ पर आप बोल सकते हो कि सर विलेज एरिया में लेकिन वाटर का कंजम्पशन ज़्यादा है बिकॉज हम एग्रीकल्चर को अकाउंट कर रहे हैं, ये बात सही है। और यही मेरा यहाँ पर जो ये वाला पॉइंट है एग्रीकल्चर वाला। हम लोग एग्रीकल्चर इस टाइप का करते हैं जिसमें हम लोग ज़्यादा वाटर इंटेंसिव क्रॉप ग्रो कर रहे हैं। ऐसे अगर मैं डेटा में बात करूँ, 89% इंडिया का जो वाटर का कंजम्पशन है वो एग्रीकल्चर में जाता है, इरिगेशन में यूज़ हो रहा है। तो वो एक पॉइंट है definitely, no doubt about it कि वो है। लेकिन बाकी अक्रॉस द वर्ल्ड अगर हम ग्लोबल लेवल पर देखते हैं तो ग्लोबल लेवल पर rising urbanisation and improving standard of life, जैसे जैसे लोगों की ज़िंदगी बेटर हो रही है वैसे वैसे भी उनका वाटर का यूज़ बढ़ रहा है। इसके बाद क्लाइमेट चेंज नो डाउट है ही है। क्लाइमेट चेंज की वजह से क्या हो गया, अनइवन हो गई है सप्लाई, कभी बहुत रेनफॉल है, कभी बिल्कुल नहीं है, कभी फ्लड है तो कभी ड्राउट है। अब अनइवन सप्लाई होने पर चीज़ें नहीं मैनेज हो सकती हैं। पहले से अगर पता हो तो आप प्लान कर सकते हो, अनइवन होने पर आप नहीं कर पाते हो। अच्छा, नेक्स्ट है अपने पास में कि वाटर पोल्यूशन है। जैसे जैसे इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है वैसे वैसे पोल्यूट भी होते जा रहे हैं हमारे जो रिसोर्सेज हैं, ये भी एक प्रॉब्लम आ रही है। देन अगर इंटरनेशनल लेवल पर ही बात करें तो जियोपॉलिटिकल टेंशन्स भी होती हैं वाटर को लेकर के। इंडिया और उनके नेबर्स के साथ में ही वाटर को लेकर के टेंशन है। अफ्रीकन कंट्रीज़ में होती है वाटर रिसोर्सेज को लेकर के टेंशन। वाटर लिमिटेड है, पहले जब बहुत पानी था, लोग कम थे, तब नहीं थी, अब ये धीरे धीरे बढ़ती जा रही हैं जियोपॉलिटिकल टेंशन्स। ये सब ग्लोबल लेवल पर वर्ल्ड के, मैंने लिखा है ना ग्लोबल वाटर क्राइसिस में ये कुछ कुछ रीजंस हैं कि दुनिया भर में वाटर से रिलेटेड क्या प्रॉब्लम्स हो रही हैं। अब अगली बात पर आ जाते हैं, इंडिया में वाटर की क्या प्रॉब्लम है। तो इंडिया की वाटर की प्रॉब्लम को ब्रॉडली हम लोग चार कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। पहला, हमारे पास कम वाटर है। दूसरा, उस कम वाटर को भी हम पोल्यूट करते हैं। तीसरा, हम लोग ग्राउंड वाटर को एक्सेसिव यूज कर रहे हैं। और चौथा, हम लोग ओवरऑल वाटर को ही वेस्ट करते हैं। ये चार मेन है। पहले तो भगवान ने कम पानी दिया है, जो दिया है उसको भी पोल्यूट कर देते हैं, उसको भी हम एग्रीकल्चर में ज़रूरत से ज़्यादा ही यूज़ कर देते हैं, और ओवरऑल हमारा वाटर कंजम्पशन वैसे भी ज़्यादा ही है। ये चार मेन है। कुछ मैंने एडिशनल पॉइंट भी यहाँ पर दिए हैं, जैसे वाटर अवेलेबिलिटी कम हो रही है, पर पर्सन धीरे धीरे कम हो गई है। ये जो डेटा है 1486 क्यूबिक मीटर्स, ये एक अच्छा डेटा याद करने के लिए। ये डेटा newspaper analysis में भी satyajit sir multiple times quote करते रहते हैं, तो ये डेटा आप याद कर सकते हैं। दूसरा है ग्राउंड वाटर डिप्लीशन, हम लोग ग्राउंड वाटर धीरे धीरे खत्म कर रहे हैं। इसमें भी satyajit sir ने अभी कुछ दिनों पहले डेटा था, दैट इज इंडिया वर्ल्ड का लार्जेस्ट ग्राउंड वाटर का यूजर है, 25% से ज़्यादा हम ही लोग ही ग्राउंड वाटर यूज़ कर डालते हैं। देन क्लाइमेटोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हो रही हैं। इंडिया की जो रेनफॉल है वो अनइवन है। चार महीने में इंडिया की बात करें तो पूरा इंडिया अपने साल भर की रेनफॉल का 75% रिसीव कर जाता है, पूरे साल भर की रेनफॉल का।
प्रॉब्लम क्या होती है, बाकी टाइम आठ महीने कुछ नहीं हो रहा है। अच्छा, क्लाइमेट चेंज की वजह से वो और ज़्यादा चेंज हो रहा है पैटर्न, अब ज़्यादा फ्रीक्वेंट हो रहे हैं जो ड्राउट्स होते हैं, ज़्यादा फ्रीक्वेंट होते हैं, फ्लड्स होते हैं। इसको हम लोग बोलते हैं, इसके लिए एक वर्ड होता है कि क्लाइमेट चेंज क्या कर रहा है, इसको हम लोग बोलते हैं कि जो वाटर साइकिल है, वाटर साइकिल के बारे में आप लोग अपनी नॉर्मल जो क्लासेस होती हैं उसमें पढ़ते हैं, is now becoming intense. Water cycle ज़्यादा इंटेंस है, ज़्यादा विगरसली चल रही है, ज़्यादा रेनफॉल हो रही है, जल्दी हो रही है, कभी बहुत कम हो रही है, इंटेंस है, चेंजेस बहुत जल्दी जल्दी, वाटर साइकिल इंटेंस होती जा रही है। कुछ डेटा भी यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर कुछ अच्छा डेटा अपने पास में दिया हुआ है, इस चीज़ को देखिएगा। इस जगह पर आपको मैप दिखाया हुआ है जिसमें बताया है कि इंडिया में ग्राउंड वाटर अवेलेबिलिटी कहाँ ज़्यादा है। जिस जिस जगह पर जितना ज़्यादा डार्कर कलर से ब्लू है शोइंग कर शो इट शोज, वहाँ वाटर ग्राउंड वाटर अवेलेबिलिटी ज़्यादा है। जनरली नॉर्दर्न इंडियन प्लेन्स में ज़्यादा होती है और कोस्टल प्लेन्स में ज़्यादा होती है। अब इसके बाद में सेकंड डेटा दिखाया जा रहा है कि कहाँ पर ground water availability rapidly decline कर रही है, कहाँ कम हो रही है। तो जो रेड कलर से आप देख रहे हो ये शो कर रहा है कि कहाँ पर ग्राउंड वाटर अवेलेबिलिटी कम हो रही है। ऊपर इस वाले मैप में दिखाया जा रहा है कि किस जगह पर मॉनसून जो वेरिएबिलिटी होती है, दैट मीन्स मॉनसून के घटने बढ़ने की, इंक्रीज डिक्रीज होने के चांसेस सबसे ज़्यादा हैं, नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में ज़्यादा है। और वही वो एरिया है जहाँ पर अंडरग्राउंड वाटर का भी सबसे ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन है। क्यों? क्योंकि जब मानसून वेरिएबल होंगे, जब आपकी प्रिडिक्ट नहीं कर पाओगे कब पानी आएगा, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अंडरग्राउंड वाटर पे डिपेंडेंट हो। नो डाउट यही वो एरिया है जो यहाँ से डार्क कलर का एरिया है जहाँ पर सबसे पहले वाटर, जो अंडरग्राउंड वाटर है वो डिप्लीट है, and that is why you are observing कि ये एरिया भी यहाँ पर रेड है, इंडिकेटिंग कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा वाटर की कमी भी है। तो सिंपल रिलेशन है, जहाँ जितनी ज़्यादा वाटर रेनफॉल वेरिएबल है, जहाँ जितनी ज़्यादा रेनफॉल में चेंजेस होंगे, अनप्रिडिक्टेबल है, वहाँ उतना ही ज़्यादा ग्राउंड वाटर कंजम्पशन और वहाँ उतनी ही ज़्यादा वाटर की स्कैरसिटी। इन तीनों डायग्राम से ये दिख रहा है। इससे फ़ायदा क्या होगा, एक बार अगर आपने ये डायग्राम पकड़ लिया, आप ऑटोमेटिकली एग्जाम में ये मैप भी बना पाओगे, ये भी बना पाओगे। जैसा कि मैं ज्योग्राफी में बोलता हूँ, मैप्स बनाने से डेफिनेटली मार्क्स मिलते हैं। अब अगली चीज़ पर आ जाते हैं, एंड दैट इज आसाम की क्या प्रॉब्लम है फ्रेश वाटर को लेकर के। सी, जो प्रॉब्लम इंडिया लेवल पर है सेम प्रॉब्लम तो आसाम लेवल पर है, कुछ बहुत सिग्निफिकेंटली नया नहीं है। हाँ, एक चीज़ जो प्रॉब्लम है आसाम में, धीरे धीरे वाटर कंटेमिनेशन जो है, बिकॉज पॉल्यूटिंग इंडस्ट्रीज बढ़ रही हैं, उस वजह से वाटर का कंटेमिनेशन बढ़ता जा रहा है। डिफॉरेस्टेशन, लॉस ऑफ वेटलैंड्स होना, ये चीज़ भी आसाम में बढ़ रही है। जैसे जैसे डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, वेटलैंड्स खत्म हो रहे हैं, तो उस वजह से अंडरग्राउंड वाटर जो रिचार्ज होता था, ग्राउंड वाटर रिचार्ज, वो कम होने लगा है। And then floods and river bank erosion जो हो रहा है, कंटिन्यूस जब फ्लड आ जाती है, बार बार रिवर बैंक इरोजन होता है, तो जो फ्रेश वाटर डिपॉजिट्स होते हैं उनमें रिवर अपनी जो सिल्ट है, जो अपने सेडिमेंट है, वहीं डिपॉजिट कर देती है। एज अ रिजल्ट धीरे धीरे वो पानी उतना अच्छा नहीं रहता है।
अभी फ्लड ज़्यादा क्यों बढ़ रही हैं? अगेन क्लाइमेट चेंज भी है और डिफॉरेस्टेशन भी उसका रीज़न है। देन आसाम के केस में फ्लड्स होना तो कॉमन ही था, लेकिन अब वो बढ़ने पर थोड़ी प्रॉब्लम और स्टार्ट हो रही है। तो ये तीन हो गए वर्ल्ड लेवल पर वाटर की प्रॉब्लम, इंडिया लेवल पर वाटर की प्रॉब्लम और आसाम लेवल पर वाटर की प्रॉब्लम कि वाटर की क्राइसिस क्यों हो रही है। अब बात करते हैं कुछ गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स की। सो देखिए यहाँ पर कुछ आपको गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स दे दिए हैं। इन गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स को एक बार आप देखिएगा। satyajit sir इसको newspaper analysis में मल्टीपल टाइम्स कवर कराते रहते हैं, समय समय पर नाम लेते हैं इनका। स्कीम्स होती हैं, स्कीम्स लिखने से अपने आंसर में थोड़े बेटर मार्क्स मिल ही जाते हैं। यहाँ पर आसाम के लिए कुछ स्पेसिफिक एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, Jal Jeevan mission, Dibrugarh water supply project as well as Jaldoot, ये न्यूज़ में था अभी कुछ महीनों पहले, तो जलदूत के भी बारे में यहाँ पर थोड़ी इन्फॉर्मेशन दे दी है। ये स्कीम्स के आप जब नम लिखते हो तो इससे थोड़े तो आपको बेटर नंबर मिलने लग जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर अब विद दिस ये टॉपिक हमारे हो जाते हैं। अब इसके बाद पर आ जाते हैं हम लोग अगली चीज़ पर, एंड that is MCQs इस पर है। सो, मैंने आप लोगों को आज के सेशन में नाइन एमसीक्यूज़ दिए हैं। आप एक काम करिएगा, वीडियो को पॉज करिएगा, वीडियो को पॉज करके एक एक करके इन एमसीक्यूज़ को सॉल्व करिए। अगर आपने अच्छे से लेक्चर सुना है तो आप इन एमसीक्यूज़ को अटेम्प्ट कर पाएंगे। ये नाइन एमसीक्यूज़ हैं आपके सामने, आप इनको अटेम्प्ट करिएगा और ये एमसीक्यू के आंसर कमेंट सेक्शन में दीजिए। मैं हर बार बोलता हूँ कि चाहे newspaper analysis करिए, चाहे ये वाला सेशन करें, कुछ भी करें, अगर मैं आपको बोल रहा हूँ कि एमसीक्यू करिए तो ज़रूरी है करिए। आपने पूरा अच्छे से सुना, 35 मिनट्स का ऑलरेडी वीडियो हो चुका है, अच्छे से सुनने के बाद अब आप जब कर रहे हो तो ज़रूरी है कि आप ये एमसीक्यू कर पाओ। अब मतलब इंपॉर्टेंट है, अब आप ये कर लीजिए, तो ये आप करिएगा। साथ में मैंने आपको दो यहाँ पर मेंस के क्वेश्चन भी दिए हैं, एक बार मैं जल्दी से डिस्कस कर लेता हूँ कि इन मेंस के क्वेश्चन को कैसे करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, discuss the major land revenue systems introduced during the British rule in India. Introduction में क्या लिखेंगे? लैंड रेवेन्यू सिस्टम। ये मैंने आपको बताया कि ब्रिटिश को जब दीवानी राइट्स मिले तो उन्होंने लैंड से रेवेन्यू एक्सट्रैक्ट करने के लिए तीन मेन सिस्टम लेके आए। यही आपका इंट्रोडक्शन है। दूसरी बात, तीनों के बारे में उनके क्या फीचर्स हैं ये बता दिया। परमानेंट सेटलमेंट में ज़मींदार होता था, महालवारी सिस्टम में लंबरदार था, गांव बूढ़ा जो होता था, और थर्ड वाले सिस्टम में रोटवारी में डायरेक्टली फार्मर होता था। तीनों में क्या प्रॉब्लम्स थे, क्या उनकी चीज़ें थी, क्या स्पेशलिटी थी, ये आपको करना है। हो सके डायग्राम बना के करिएगा, टेबल बना करके, है ना। आप ऐसे दिखा सकते हैं कि ये फार्मर है और इसमें इंटरमीडियरी यहाँ पर दिखा दीजिएगा और रेवेन्यू जो होता था।
इसमें रेवेन्यू कैसा था, फिक्स था, फार्मर जो था वो यहाँ पर क्या था, इसको क्या था, इंटरमीडियरी में कहीं ज़मींदार था कहीं नहीं था, ये सारी चीज़ें आपको ऐसे दिखानी होंगी। तो इस तरह से टेबल बना दीजिए तो अच्छा ही रहेगा। अब क्योंकि 15 मार्क्स का क्वेश्चन है, आपको चार पेजेस में 250 वर्ड्स आपको फोर पेजेस में लिखना है, तो इसलिए ज़रूरी रहेगा कि आप किस तरह से स्पेस यूटिलाइज करते हैं आपके ऊपर है। आप नहीं भी टेबल यूज़ करना चाहते हो इट्स ओके, आप लिख करके भी कर सकते हो, whichever way you are comfortable, but हाँ एक फ्लो चार्ट बनाने से ज़्यादा अच्छे से ये सिस्टम हो सकता है। तो ये पहला पार्ट है। नेक्स्ट है की फीचर्स है और इम्पैक्ट, दोनों की हेडिंग सेपरेटली डालिएगा। फीचर्स क्या थे, इम्पैक्ट्स क्या थे, इम्पैक्ट भी मैंने आपको सबके बताए हैं। नेक्स्ट, ये इन सिस्टम्स ने कैसे कंट्रीब्यूट करा agrarian distress and social inequality को, इसी लेक्चर में सीधे सीधे इस बात को ही डिस्कस करा है कि इन्होंने कैसे कंट्रीब्यूट करा agrarian distress and social inequality को। अगला है analyse the global fresh water crisis and its specific challenges in India. Introduction में क्या होता है fresh water crisis, fresh water की कमी पड़ना is the fresh water crisis. कुछ डेटा लिख सकते हैं तो लिख दीजिए, क्लासेस में जिन्होंने मुझसे पढ़ा है वो इंडियन ज्योग्राफी, उनको पता है कुछ एडिशनल डेटा भी क्लास में मिलते हैं, तो ये आप लिख, अदरवाइज आप इंटरनेट से ला सकते हो, you are free to do that. Next है स्पेसिफिक चैलेंजेस इनके क्या क्या हो सकते हैं इंडिया में, ये आपको बताए हैं कि भाई क्या इंडिया की में क्यों हो रहा है। How does the climate change and poor water management contribute to the crisis, यहाँ पर बताना है क्लाइमेट चेंज का क्या रोल होता है और पुअर वाटर मैनेजमेंट जो है, पुअर वाटर मैनेजमेंट का मतलब वाटर को प्रॉपरली यूज नहीं करना, इनएफिशिएंट यूज करना, जैसे कि एग्रीकल्चर में प्रॉपरली एग्रीकल्चर, ऐसा एग्रीकल्चर नहीं करना जिसमें कि वाटर की सेविंग हो, फ्लड इरिगेशन करना, बहा देना पूरी फील्ड में। दूसरा होता है कि भाई आप जो ड्रिप इरिगेशन करते हो, माइक्रो इरिगेशन जो होता है जिसमें वाटर को कंजर्व करते हैं, वैसा हो सकता है। दूसरा हो सकता है फ्लड, बहाव, तो ये हो गया कि आपने पुअर वाटर मैनेजमेंट करा। दूसरा आपने वाटर को पॉल्यूट करा, ये भी पुअर वाटर मैनेजमेंट है। तीसरा आपने इनएफिशिएंट यूज करा, आप रिसाइकल नहीं करते हो, बहने देते हो, ये भी है। चौथा आपने ग्राउंड वाटर रिचार्ज नहीं करा, ये सब भी poor water management. Basically water को जैसे करना चाहिए वैसे नहीं करना ही पुअर वाटर मैनेजमेंट है। तो ये क्या इसमें कर रहा है। देन इसमें क्या इंडिया गवर्नमेंट का रोल होता है, जल जीवन मिशन और अटल भूजल योजना का, ये बोला जा रहा है with a special focus on Assam. तो बेसिकली जो हम लोगों ने करा है वही सारी चीज़ें इसका आंसर है। आप ये दोनों क्वेश्चन करिए, सबमिट करिएगा इवैल्यूएशन के लिए, और इन दोनों ही क्वेश्चन के जो मॉडल आंसर रहेंगे वो कल की क्लास में आएंगे, नेक्स्ट डे मॉडल आंसर मिलेगा। मैं आपको मॉडल आंसर पहले से या क्वेश्चन के नीचे मैं नहीं दूंगा, क्योंकि जब मैं आपकी कॉपीज देखता हूँ जनरली मैं देखता हूँ कि आप लोग जो satyajit sir देते हैं वही लिख देते हैं, It's okay, अगर आप फर्स्ट टाइमर हैं, बिगिनर हैं तो ठीक है, बिगिनर को तो नहीं पता होता है, तो बिगिनर तो नहीं कर पाता है, लेकिन मैंने तो बोला ही है कि ये सेशन जो है ये बिल्कुल फर्स्ट टाइमर बिगिनर के लिए है ही नहीं, ये उनके लिए है जिनको पहले से नॉलेज है, स्पेसिफिकली जो लोग क्लास में पढ़ चुके हैं हमसे या फिर कहीं से भी आपने पढ़ा हो, उनके लिए सेशन है। तो आप लोग थोड़ी अपनी मेंस की आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करिए, आपके लिए सेशन है। That is all for today from my side. From tomorrow I will definitely try, मैं थर्टी मिनट की स्टिपुलेटेड डेडलाइन में काम खत्म करता हूँ। That is all, thank you everyone.